Hello dear students, welcome to the S H tutorial. आप सबका S H tutorial में स्वागत है, welcome है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। आज का टॉपिक स्टूडेंट्स, आज का topic Thevenin's equal Thevenin's theorem है, जो कि एसी सर्किट में यूज़ की जाएगी। तो कैसे हम Thevenin's theorem को एसी सर्किट में यूज़ करते हैं, आज उसी पे हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले आप Thevenin's theorem का स्टेटमेंट समझ लीजिए। ये इसका स्टेटमेंट ये है कि कोई भी linear active bilateral A C network है जो लोड के अक्रॉस कनेक्ट है, मान लीजिए टर्मिनल ए बी पे, तो आप उसको सिंपल इक्विवेलेंट सर्किट से रिप्लेस कर सकते हैं। और कैसे रिप्लेस करेंगे? एक वोल्टेज सोर्स कनेक्ट करेंगे सीरीज में इम्पीडेंस के साथ, तो जो वोल्टेज सोर्स होगा वो कहलाएगा Thevenin's इक्विवेलेंट वोल्टेज और इम्पीडेंस कहलाएगा Thevenin's इक्विवेलेंट इम्पीडेंस। जैसा कि सुपरपोजिशन थ्योरम में हम लोग समझ चुके हैं कि इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करेंगे, इंडिपेंडेंट करंट सोर्स को ओपन करेंगे, लेकिन अगर सर्किट में डिपेंडेंट सोर्स है तो उसको हम टच नहीं करेंगे, वो सर्किट में एज it is बना रहेगा। अब इसके क्या क्या प्रोसीजर हैं उसको एक एक करके समझते हैं, कौन कौन से स्टेप हैं। अगर सारे स्टेप आपको समझ में आ गए तो आप बहुत आसानी से Thevenin's इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ कर सकते हैं और किसी भी पर्टिकुलर ब्रांच में करंट या उसके अक्रॉस वोल्टेज पता कर सकते हैं। तो वो कौन कौन से स्टेप हैं, तो सबसे पहले हम लेते हैं स्टेप नंबर वन। तो सब स्टेप नंबर वन में क्या है कि आपको जिस ब्रांच में करंट कैलकुलेट करना है या जिस ब्रांच के अक्रॉस वोल्टेज मेजर करना है उस इम्पीडेंस को टेम्परेरी रिमूव कर दीजिए और वहाँ पे जो टर्मिनल्स होंगे उनका नाम लिख दीजिए ए और बी, ठीक है ना। दूसरा स्टेप क्या है कि ए बी के अक्रॉस वोल्टेज पता कर लीजिए, चाहे के सी एल लगाना हो, चाहे के वी एल लगाना हो, ओम्स लॉ लगाना हो, सुपरपोजिशन थ्योरम लगाना हो, कुछ भी लगा के आप उस टर्मिनल्स ए बी के अक्रॉस वोल्टेज पता कर लीजिए। उसे कहते हैं ओपन सर्किट वोल्टेज या Thevenin's equivalent voltage V T H.
थर्ड स्टेप में आप क्या करेंगे? थर्ड स्टेप में आप करेंगे कि सारे वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट सर्किट कर देंगे, अगर उसमें करंट सोर्स है तो उसको ओपन सर्किट कर देंगे। फिर आप क्या करेंगे, टोटल इंपीडेंस निकालेंगे, ए बी से अंदर की तरफ सर्किट में अंदर की तरफ झांक कर देखेंगे और इंपीडेंस कैलकुलेट करेंगे। इस इंपीडेंस को हम कहते हैं Thevenin's equivalent impedance. Next step क्या है कि सारे, अब आपके पास थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज आ गया, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट इंपीडेंस आ गया, दोनों को सीरीज में कनेक्ट कर दीजिए। लास्ट स्टेप आपका क्या है कि जो आपने इंपीडेंस रिमूव किया था उसको रिकनेक्ट कर दीजिए और ओम्स लॉ लगा के आप सिंपल तरीके से करंट या वोल्टेज उसके अक्रॉस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस सर्किट में आप देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड में फिगर वन ए में कोई भी एक लीनियर बायलेटरल नेटवर्क है। लोड में जो करंट फ्लो हो रहा है वो I L है, लोड का जो इंपीडेंस है वो Z L है। तो जो रेक्टेंगल बॉक्स में सर्किट है उसको आप रिप्लेस कर दीजिए V T H और Z T H से, दोनों को सीरीज में कनेक्ट कर दीजिए और लोड को फिर आप रिकनेक्ट कर दीजिए। ठीक, ये हो गया थेवेनिन्स इक्विवेलेंट नेटवर्क। अब इसको कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझने की हम लोग कोशिश करते हैं। चलिए, तो हमने पहले क्या करा कि वोल्टेज सोर्स, हम यहाँ पे देख रहे हैं कि एक तो वोल्टेज सोर्स है और कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सर्किट लिया है। तो वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट सर्किट कर दिया और इंपीडेंस देखिए Z T H को एरो हमने इधर बनाया है, यानी इसकी तरफ अंदर की तरफ झांक कर हमें देखना है। तो आप देख पा रहे हैं कि थ्री ओम और फोर जे फोर ओम दोनों पैरेलल में कनेक्ट हैं। तो बहुत आसान है। तो सबसे पहले आप Z T H निकाल लीजिए। तो Z T H क्या होगा बच्चों, Z T H is equal to, दोनों पैरेलल में है और दो ही हैं तो हमें मालूम है कि प्रोडक्ट अपॉन सम है ना। जब दो पैरेलल में इंपीडेंस होते हैं तो क्या होता है, प्रोडक्ट अपॉन उनका sum, three plus J four. तो बच्चों ये क्या हुआ, J twelve और ये है थ्री प्लस जे फोर। अब ये रेक्टेंगुलर फॉर्म में है दोनों, इसको आप चाहे तो ऐसे भी लिख लीजिए अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, zero plus J twelve upon three plus J four. अब ये कैलकुलेटर से हमने कैलकुलेट कर लिया, तो ऊपर तो ट्वेल्व मैग्नीट्यूड तो चेंज होगा नहीं, और चूंकि इंडक्टिव रिएक्टेंस है तो प्योरली इंडक्टिव रिएक्टेंस है तो एंगल होगा ninety degree. Three plus J four को हमने कैलकुलेटर से कैलकुलेट किया तो आया फाइव और एंगल आया fifty three point one three degree. अब इसे आप सिंप्लीफाई कर लीजिए तो आया two point four angle thirty six point eight seven degree इतने ओम। बच्चों जब ये क्वेश्चन करिएगा तो कैलकुलेटर पास में लेके बैठिएगा। तो देखिए आपने Thevenin's इक्विवेलेंट सर्किट में वी टी एच और ज़ेड टी एच कैलकुलेट करना है, ज़ेड टी एच आपने कैलकुलेट कर लिया। अब आइए वी टी एच यानी Thevenin's इक्विवेलेंट वोल्टेज। तो हमने पिछले स्टेप में आपको क्या बताया था कि वोल्टेज सोर्स को फिर से कनेक्ट कर दीजिए और उन टर्मिनल के अक्रॉस वोल्टेज निकाल लिए। तो फिगर थ्री में आप देख सकते हैं ए बी के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो Thevenin's इक्विवेलेंट वोल्टेज है, इसको ओपन सर्किट वोल्टेज भी कहते हैं। तो इसे कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसको आप वोल्टेज डिवाइडर से भी कैलकुलेट कर सकते हैं या आप के वी एल भी लगा सकते हैं। तो हम यहाँ वोल्टेज डिवाइडर रूल लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि दो ही इम्पीडेंस हैं। Voltage divider rule, voltage divider rule, ठीक है। तो वी टी एच क्या होगा आपको पता है, पहले हम लिखते हैं टोटल वोल्टेज यानी hundred angle zero degree upon upon चूंकि हमें इस इंडक्टिव रिएक्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज निकालना है, जो इसके अक्रॉस वोल्टेज होगा वही वोल्टेज होगा वी टी एच। तो इसको हम ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर में जे फोर और डिनोमिनेटर में तीनों का सम। ठीक, आया समझ में? ओके। अब ये आपका क्या हो गया, ये तो है हंड्रेड एंगल जीरो डिग्री, ऊपर क्या है फोर और नाइन्टी डिग्री एंगल क्योंकि प्योरली इंडक्टिव है, और नीचे अभी आपने कैलकुलेट किया है five angle fifty three point one three degree. अब इसको आपने सिंपल सिंप्लीफाई किया तो आपके पास आ गया V T H is equal to eighty degree, eighty magnitude आ गया और एंगल आ गया आपके पास thirty six point eight seven इतने वोल्ट। बस अब आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे एक वोल्टेज सोर्स लगा देना है, वोल्टेज सोर्स बनाना है, एक इम्पीडेंस बनाना है, ये थेवेनिन्स इक्विवेलेंट, ये वी टी एच हो गया, यहाँ पे वैल्यू लिख दीजिए, ये ज़ेड टी एच हो गया, यहाँ वैल्यू लिख दीजिए, और ये टर्मिनल ए और बी हो गए, ये थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट हो गया। बहुत सिंपल है, कैलकुलेटर साथ में लेके बैठिए, कैलकुलेट करिए। ये देखिए यहाँ पे बना दिया है थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट। क्लियर हो गया कि Z T H voltage source V T H के सीरीज में है। एक क्वेश्चन और कर लें। Find the Thevenin's equivalent circuit of the network viewed from the terminal A and B. पहला स्टेप आपका क्या है कि ए बी के अक्रॉस जो भी एलिमेंट है उसको सर्किट से हटा दीजिए। दू, दूसरा स्टेप क्या है, वोल्टेज सोर्स अगर है तो शॉर्ट कर दीजिए, करंट सोर्स है तो ओपन कर दीजिए। देखिए फिगर टू बी में हमने यही किया है कि टू ओम का रजिस्टर सर्किट से हटा दिया है और ए बी के क्रॉस ए बी के थ्रू हमने सर्किट के अंदर झांक कर देखा तो ज़ेड टी एच मिल रहा है, जिसमें एट ओम और सिक्स ओम दोनों पैरेलल में है। मान लीजिए एट ओम जो है वो इम्पीडेंस जेड वन है और सिक्स ओम जो है वो इम्पीडेंस जेड टू है, तो जेड वन एट ओम दे रहा है, ठीक है, यानी इंडक्टिव रिएक्टेंस एट ओम दे रहा है, तो ये जे एट हो गया, ये जे एट हो गया, तो Z one is equal to J eight one eight ohm. Z two क्या है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस सिक्स, तो सिक्स का मतलब क्या है, capacitive reactance minus J X C, यानी ये दोनों पैरेलल में हैं। अब इसका हमने वैल्यू निकाल ली, तो एट जे एट क्या होता है, जे एट मैग्नीट्यूड तो एट होगा, इंडक्टिव है तो नाइन्टी डिग्री होगा, और माइनस जे सिक्स क्या है, मैग्नीट्यूड सिक्स होगा और एंगल माइनस नाइन्टी डिग्री। ये तो हम लोग जानते हैं, फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके हैं। तो प्रोडक्ट अपॉन सम, तो प्रोडक्ट में तो ये सिंपल मल्टीप्लाई हो गया, एट सिक्स और एट सिक्स और एंगल नाइन्टी डिग्री, ये माइनस नाइन्टी डिग्री, ये जीरो डिग्री।
इसको सिंप्लीफाई कर लिया कैलकुलेटर से। अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा जे नोटेशन पे तो हमने वहां आपको ये सब चीज़ें बताई हैं, अगर नहीं देखा है तो आप देख लीजिए जे नोटेशन वाला वीडियो। तो यहाँ से हमारे पास जेड टी एच आ गया। ये कैलकुलेट कैसे किया है, पहले इसको रेक्टेंगल में चेंज किया, इसको रेक्टेंगल में चेंज किया, फिर दोनों का रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को ऐड किया, उसके बाद फिर इसको पोलर फॉर्म में चेंज किया और ये वैल्यू आ गई। ये अट्ठाईस नहीं है बच्चों, ये मिस्टेक हो गई, यहाँ पे eight six the forty eight, I am very sorry, ये अड़तालीस ह्यूमन मिस्टेक है। तो आपके पास जेड टी एच आ गया। अगला स्टेप हमारा क्या आएगा कि वोल्टेज सोर्स को फिर से रिकनेक्ट कर दें। हमने वोल्टेज सोर्स फिर से रिकनेक्ट कर दिया, फिगर थ्री में आप देख सकते हैं। अब वी टी एच क्या होगा, वी टी एच वही होगा जो माइनस जे सिक्स के अक्रॉस वोल्टेज होगा। तो यहाँ पे ये एक हमने के वी एल लगाया, इसमें मान लिया करंट I, तो ये आपके पास इक्वेशन आ गई। के वी एल लगाना तो आपको पता ही होगा ना, अगर नहीं पता है तो हम अलग से एक इसका वीडियो बना देंगे। तो ten minus eight J eight I plus J six I is equal to zero. अब इसको सिंप्लीफाई कर लिया, यहाँ से ये करंट की वैल्यू आ गई five angle minus ninety degree. तो वी टी एच क्या होगा, वी टी एच होगा जो माइनस जे सिक्स के अक्रॉस वोल्टेज होगा। तो ये कितना है, जेड टू, जेड टू ये वाला है, जेड टू यानी minus J six, minus J six put किया, आई की वैल्यू पुट की। माइनस जे सिक्स का मतलब क्या है, यहाँ पे आपको हमने बताया है माइनस जे सिक्स की वैल्यू क्या है, six angle minus ninety degree. तो ये हो गया माइनस वन एट्टी डिग्री और सिक्स फाइव the thirty, ये आ गया वी टी एच। अब आपने इसको सीरीज में कनेक्ट कर दिया, वी टी एच की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, जेड टी एच की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, जेड एल की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए और आंसर निकाल लीजिए। देखिए क्या क्या वैल्यू थी, वी टी एच कितना आया, thirty angle minus one eighty, तो ये हो गया thirty angle minus one eighty degree. Z T H आपने कितना निकाला था, twenty four angle minus ninety degree, ये हो गया twenty four angle minus ninety degree. और ये आपका जेड एल जो है ये आपका टू ओम है।
बस यही सर्किट ड्रॉ करने को कह रहा था तो यहीं तक सर्किट ड्रॉ कर दी। लेकिन अगर आपको करंट निकालना है तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए वी टी एच और Z T H Z L की और वी एल। अगर आपको वोल्टेज निकालना है लोड के अक्रॉस तो आप ये फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन और करते हैं जिसमें डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट सोर्स दोनों हैं। ये गेट में आया था दो हज़ार सात में, तो हमने आपको बताया था कि सर्किट में अगर डिपेंडेंट सोर्स है तो सर्किट से हम उसको रिमूव नहीं करेंगे, ना तो शॉर्ट सर्किट करेंगे ना ओपन सर्किट करेंगे, उसको वैसा ही लगा रहने देंगे। सिर्फ इंडिपेंडेंट सोर्सेस को हम शॉर्ट सर्किट या ओपन सर्किट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि Thevenin for the circuit shown in the figure below find the Thevenin voltage and resistance, यानी वी टी एच आपको निकालना है और आर टी एच निकालना है। वी टी एच निकालिए और आर टी एच निकालिए। अब सबसे पहले हमने सर्किट रीड्रॉ किया और ब्रांच करंट मार्क कर ली। यहाँ पे देखिए ये आई टू इस डायरेक्शन में जा रहा है, डाउनवर्ड आई जा रहा है और इस ब्रांच में करंट I one जा रहा है। यहाँ पे ये हमारी नोड है, सारे रेजिस्टेंस इसी नोड पे कनेक्ट है। यहाँ का वोल्टेज we x मान लिया, ठीक। अब जब we x हमें वोल्टेज एज्यूम कर लिया कि वोल्टेज जो है वो we x है, तो अब हमने इस नोड के ऊपर के सी एल अप्लाई किया। मान लीजिए इस नोड का नाम ए है, तो के सी एल आपने ए नोड के ऊपर अप्लाई किया, तो इनकमिंग करंट क्या है, टू एम्पियर, ये आ गया। आउटगोइंग करंट क्या है, I two plus I plus I one, ये इक्वेशन आपने लिख ली, के सी एल आप जानते हैं। फिर I one की वैल्यू क्या होगी, वोल्टेज क्या है we x और रेजिस्टेंस क्या है टू, ओम्स लॉ लगा दिया, यानी ओम्स लॉ क्या है, ओम्स लॉ लगाइए, ओम्स लॉ लगाइए, V X is equal to two I one, तो I one is equal to V X upon two, यहां पे पुट कर दिया ये वैल्यू। आई की वैल्यू क्या है, इसी तरह से V X upon one, voltage upon resistance, ये वैल्यू पुट कर दी। आई टू की वैल्यू क्या है, यहाँ का वोल्टेज क्या है we x, ये वोल्टेज क्या है we x, ये वोल्टेज क्या है टू आई का, ये वो ये कौन सा सोर्स है, करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स, क्योंकि आई के ऊपर ये डिपेंड कर रहा है, तो करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स, तो टू आई क्या चीज है, वोल्टेज है, तो V X minus two I, upon one. Potential difference तो यही हुआ ना, V X minus two I, क्योंकि करंट जो है we x से टू आई की तरफ फ्लो कर रहा है, तो V X minus two I upon one is equal to two. और यहाँ से आप देखिए कि we x की वैल्यू और क्या है, we x अगर हम ओम्स लॉ लगाएं तो अभी जो यहाँ पे लगाया है V X upon one is equal to I, है ना, यह है। तो आई की जगह we x की जगह या आई की जगह आपने we x put कर दिया तो ये इक्वेशन आ गई। We x को सिंपली इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई किया, फोर आ गई, ये तो आपको पता होगा ना, इसको तो सिंप्लीफाई कर लेंगे, एल सी एम क्या आएगा, टू आएगा, तो we x की वैल्यू फोर आ गई। अब we x की वैल्यू जो फोर आई है तो वी टी एच क्या होगा, वी टी एच भी फोर होगा। कैसे होगा भाई वी टी एच फोर? तो देखिए यहाँ पे जो वोल्टेज या इस I one की वैल्यू क्या होगी, चाहे तो आप I one की वैल्यू निकालिए चाहे आई की। देखिए one ohm resistor, two ohm resistor, ये सब पैरेलल में है, तो वन ओम के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, वन ओम रेजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा बताइए, वन ओम रेजिस्टर्स के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, V X upon one is equal to I, और we x की वैल्यू आपने निकाली है फोर, आई की वैल्यू क्या आई है, V X is equal to I, यानी V X is equal to I, तो we x तो आई की वैल्यू क्या हुई, I is equal to four, तो वोल्टेज क्या हुआ, four into one that is four volt, तो वी टी एच ये आ गया। ठीक, अब आइए कैलकुलेट करें जेड टी एच। अब हम क्या करेंगे कि एक्स और वाई टर्मिनल्स को शॉर्ट कर देंगे, इनको शॉर्ट कर दिया ऐसे, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो I S H है, तो अब क्या होगा, सारा करंट इधर ही जाएगा। जो ये टू एम्पियर करंट फ्लो हो रहा था अब वो ना तो टू ओम रेजिस्टर के थ्रू जाएगा ना वन ओम रेजिस्टर के थ्रू जाएगा, ये सीधा का सीधा इधर जाएगा, क्योंकि लीस्ट पाथ इसको यही मिल रहा है, लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ यही मिल रहा है। तो I S H की वैल्यू क्या हुई, I S H की वैल्यू टू एम्पियर हुई। अब आर टी एच निकाल लिया, R T H is equal to V T H upon short circuit current, V T H four निकाला, ये टू नहीं है, is equal to to. तो आपका सर्किट बनके तैयार हो गया। कैसे सर्किट बनके तैयार हो गया, आपके पास वी टी एच भी आ गया, आपके पास आर टी एच भी आ गया। आप सर्किट बना लीजिए, यानी थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज सोर्स के सीरीज में थेवेनिन्स इक्विवेलेंट इंपीडेंस लगा दीजिए।
एक क्वेश्चन बहुत मज़ेदार है, एक स्टूडेंट ने हमसे ये पूछा था कि सर इसका कैसे निकालें, क्योंकि आप तो ये कह रहे हैं कि वोल्टेज, ये डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स या डिपेंडेंट करंट सोर्स को सर्किट से नहीं हटा सकते। अब जब नहीं हटा सकते तो सर इसे करें कैसे? क्वेश्चन ये है, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, कैसे किया जाए इसको आप लोग बताइए, थोड़ा सा सोचिए, सोच के बताइए कैसे किया जाए। बहुत अच्छा सवाल है ये। देखिए, जब भी इस तरह का क्वेश्चन हो जिसमें सिर्फ डिपेंडेंट सोर्स हो, तो आप ये याद रखिए कि इस केस में वी ओ सी यानी ओपन सर्किट वोल्टेज जो है वो ज़ीरो होगा, ओपन सर्किट वोल्टेज ज़ीरो होगा। आप चाहे तो हम यहाँ लिखे दे रहे हैं, the given circuit the given circuit contains only dependent source. In such cases, बहुत छोटा सा सवाल है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं। In such cases V O C is equal to zero. ठीक, अब कौन कौन से स्टेप फॉलो करने हैं? Number one, connect connect one ampere current source. आपको वन एम्पियर करंट सोर्स को कनेक्ट करना है एट, मान लीजिए ए बी पे, जो टर्मिनल ए बी पे है। दूसरा स्टेप आपको क्या करना है, calculate R T H, calculate R T H by R T H is equal to V A B upon one. तो अब आपने इसको क्या किया, यहाँ पे एक करंट सोर्स लगा दिया, ये ये वन एम्पियर है। तो अब आप के सी एल मान लीजिए यहाँ पे आप लगा दीजिए, ये नोड एक्स है, तो K C L at X क्या आएगा, देखिए five I minus V A B, भाई यहाँ का वोल्टेज, ये करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है तो यहाँ पे वोल्टेज क्या है फाइव आई, यहाँ पे वोल्टेज क्या है वी ए बी अपॉन ये कितना है ten upon ten minus V A B upon twenty, ये आ रहा है भाई, ये वन एम्पियर है, कुछ इधर गया कुछ इधर आ रहा है, तो अब ये क्या हुआ V A B upon twenty plus one is equal to zero. अब यहां से आई की वैल्यू निकालिए, I is equal to V A B upon twenty. Clear, समझ में आ रहा है? I is equal to V A B upon twenty. अब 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 क्या किया जाए, कुछ नहीं, बस ये वैल्यू पुट कर दीजिए, यानी ten into V A B upon twenty minus three V A B is equal to minus twenty. भाई आप सिंप्लीफाई करेंगे ना इस इक्वेशन को, जब आप सिंप्लीफाई करेंगे, अब आप लोग सोच रहे होंगे कहाँ से सर ने निकाल दिया, भाई हम तो कैलकुलेट किए बैठे हुए हैं, minus three V A B is equal to minus twenty. अब आया समझ में? अब यहाँ से आपने वी ए बी की वैल्यू निकाल ली, ये आई एट वोल्ट। तो आर टी एच क्या हुआ, R T H is equal to V A B upon one, यानी एट ओम। अब आपने यहाँ पे ये थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट बना दिया, थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट। ठीक है बच्चों, समझ में आया? बहुत आसान क्वेश्चन है कि जब भी डिपेंडेंट सोर्स हो सर्किट में, आप फौरन वन एम्पियर का करंट सोर्स लगा के कैलकुलेशन कर दीजिए।
आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स बनाने में आप अपनी हेल्प करिए, आप अपनी हेल्प दीजिए, मदद दीजिए हमको। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नॉर्टन्स थ्योरम के लिए। Thank you.